हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं बनाने जा रही हूँ तिरंगा इडली। बहुत ही सॉफ्ट इडली है ये और इसको हमने कढ़ाई में बनाया है और इसमें हमने कोई आर्टिफिशियल कलर का इस्तेमाल नहीं किया। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इडली बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी उड़द की दाल और तीन कटोरी चावल, वो भी उसी कटोरी से नापे, क्योंकि अगर इस मेज़रमेंट से बनाते हैं तो हमें इसमें ना सोडा डालने की ज़रूरत होती है ना इनो, हमारा बहुत अच्छा बैटर बनता है। हम इसे अच्छे से धो के रात भर के लिए पानी में रख देते हैं और फिर सुबह के समय जब अच्छे से फूल जाता है तो हम इसको पीस लेते हैं। इसको अच्छे से धो के साफ़ करके जब पीसिएगा तो मैं इसको निकाल लेती हूँ और इसको हम पीस लेते हैं। पहले मैंने दाल ली है, इसको हम जो है पीस लेते हैं। देखिए एकदम फाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया। इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब मैं अपने चावल भी उसी जार में ही पीस लेती हूँ, मगर ध्यान रखिएगा हम बिना पानी के पीसेंगे, क्योंकि हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, वरना हमारा बैटर पतला हो जाएगा। तो अब मैं इसमें चावल भी डाल के उसी में पीस लिया और अब इसको मिलाएँगे एक ही जगह बैटर को, जिसमें मैंने उड़द की दाल डाली थी उसी में ही मैंने चावल पीस के डाल दिए। अपने और भी चावल जो है मैं वो भी पीस के वो भी इसमें मिक्स कर लेती हूँ। और सारा बैटर हमारा एक साथ तैयार हो गया। इसमें नमक डालेंगे थोड़ा सा और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ढंग से मिक्स करके फिर हम इसको रख देंगे ढक के करीब चार पाँच घंटे के लिए किसी गर्म जगह पे, ताकि अच्छे से हमारा फूल जाए बैटर। पाँच घंटे हो चुके हैं, अब हम अपना खोल के देख लेते हैं। देखिए हमारा बैटर कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है, इसकी कंसिस्टेंसी कितनी बढ़िया है। हमने मैं ले लिया पालक और गाजर, क्योंकि हम इसकी जो है प्यूरी तैयार करेंगे, इससे हमारे कलरफुल इडली बनेंगी। मेरी प्यूरी तैयार हो गई है, इधर पालक की प्यूरी तैयार है, इधर गाजर की प्यूरी तैयार है। इनका परफेक्ट कलर लाने के लिए तिरंगा मैंने यहाँ पहले तो थोड़ा थोड़ा सा नमक डाल दिया दोनों में। अब इसमें मैंने हल्दी मिलाई है। आर्टिफिशियल कलर ना मिला के हल्दी मिलाने से क्या होता है, लाल में अगर पीला रंग थोड़ा सा मिल जाता है तो ऑरेंज बन जाता है। तो मैंने इसलिए गाजर में अपना थोड़ा सा हल्दी मिला दी, उससे कलर हमारे दोनों के परफेक्ट हो गए तैयार। अपने बैटर को मैं तीन भागों में डिवाइड कर लूँगी, क्योंकि मुझे तिरंगा इडली बनानी है, तीन कलर की इडली, तो तीनों बराबर भाग में डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले हमने एक भाग में मिलाई अपनी पालक वाली प्यूरी, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए कितना प्यारा कलर बन के आ गया है इसका, एकदम से ग्रीन। ऐसे ही दूसरी गाजर वाली प्यूरी जो है उसे दूसरे भाग में मिला देते हैं, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका भी कलर देखिए कितना खूबसूरत तैयार हुआ है। और तीसरी हमारी वाइट, तीनों कलर तैयार हैं। अब लेते हैं कटोरी बनाने के लिए, क्योंकि हम इडली स्टैंड के बिना बना रहे हैं। इसको अच्छे से ग्रीस करना है, एक से साइज़ की आप दो तीन जितनी कटोरी लेंगे ले सकते हैं। उसमें पहले मैंने एक ग्रीन कलर भरा है, बराबर मात्रा में भरिएगा। अब एक कढ़ाई में मैंने पानी डाल दिया, उसमें आप कुछ भी स्टैंड लगा सकते हैं, जो भी आप चाहें उस पर प्लेट रख के उसमें आप रख के इसको ढक के पकाएं करीब दो मिनट तक। दो मिनट में सेट हो जाती है अच्छे से थोड़ी सी। उसके बाद हम इसमें दूसरा कलर डालेंगे, क्योंकि अगर पहले डाल देंगे तो सारा हमारा जो है फैल के मिक्स हो जाएगा, लिक्विड होता है ना इसलिए। और बहुत आराम से डालिएगा जिससे कि नीचे वाला और ऊपर वाला अलग अलग रहे।
इस तरीके से पूरा कवर करके दो मिनट पका लेंगे इसको भी। दो मिनट बाद इसमें डालेंगे फिर ऑरेंज कलर, जब ये अच्छे से सेट हो जाता है। बिना सेट हुए मत डालिएगा। तो इस तरीके से हमारी थोड़ी थोड़ी नीचे की पकती भी रहती है और हमारी अच्छे से बनके तैयार भी हो जाती है फिर। तो हमारी तीनों लेयर बिल्कुल बनके तैयार हो जाएँगी। ये देखिए इस तरीके से अब इसको ढक के हम दस मिनट के लिए पकाएँगे। दस मिनट बाद देखिए कितनी प्यारी हमारी बनके तैयार हो गई हैं, इसको चेक कर लेते हैं। बिल्कुल परफेक्ट बनकर निकली हैं। तो इनको निकाल लेते हैं एक नाइफ़ की सहायता से। आप इस तरह से किनारी साइड से ऐसे निकालिए और बहुत आसानी से बन के बाहर आ जाती है। ये देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी स्पंजी हमारी बनी है इडली और इसके कलर देखिए कितने प्यारे आए हैं तीनों के तीनों और बहुत ही हेल्दी भी हैं खाने में, क्योंकि हमने इसमें जो है सिर्फ़ पालक का, गाजर का, आप इसकी जहाँ चाहे तो अपनी मनपसंद कोई भी सब्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे तीनों की तीनों इडली बनके बिल्कुल तैयार हो गई हैं बहुत सॉफ्ट स्पंजी बनी है, बिना इडली स्टैंड के बनी है और हमने इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर का इस्तेमाल नहीं किया और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। हमने ना इसमें इनो, सोडा कुछ भी नहीं डाला। तो फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ ऐसे इडली आप भी अपने घर में एक बार बनाएँ, खाएँ और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।